नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का वीडियो सेहरामऊ स्टेशन से है, जहां पर सामने नई बिल्डिंग जो बनी है आमान परिवर्तन के बाद, आप देख सकते हैं किस प्रकार से खूबसूरती के साथ स्टेशन की मुख्य बिल्डिंग पर पीलीभीत टाइगर रिजर्व का जो चित्र है उसको उभारा गया है, उकेरा गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सीढ़ियाँ तैयार हो गई हैं, लाल रंग से पेंट भी कर दिया गया है। और बाहर का ये सर्कुलेटिंग एरिया हम आपको दिखा रहे हैं, यहीं से हम वीडियो की शुरुआत करेंगे। और यहाँ से आप देख सकते हैं पूरा नज़ारा। थोड़ा दूर से अब हम वीडियो को स्टार्ट कर रहे हैं, जहाँ पर बाहर से जो रोड आती है, यहाँ पर साइन बोर्ड आप देख सकते हैं जो लगा हुआ है, इस पे अभी नाम लिखा जाएगा। और यहाँ से पूरा जो रास्ता है आने का, अप्रोच रोड, वो बन के तैयार हो गई है। दोनों तरफ वृक्षारोपण कर लिया गया है। ये आप देखिए कितना खूबसूरत नज़ारा। मैलानी जंक्शन से लेकर के पीलीभीत जंक्शन तक पैकेज तीन पर हम नज़र डालेंगे एक बार फिर से। इज्जत नगर मंडल में कार्य ने रफ्तार पकड़ ली है। यहाँ पर जो कार्य हैं अब उसमें कुछ प्रगति दिख रही है। और जो स्वरूप है स्टेशन का, एक बिल्डिंग निकल करके जिस प्रकार से यहाँ पर बीते साल भर से कार्य चल रहा है, उससे अधिक बल्कि हो गया, तो कार्य अब अपने समाप्ति की तरफ है, अंतिम चरण में कार्य पहुंच रहा है। सर्कुलेटिंग एरिया जितना भी है सारे नॉन इंटरलॉकिंग टाइल्स, पूर्व में भी जब हमने वीडियो किया था तो यहाँ पर लेबर लगी हुई थी, जो इंटरलॉकिंग टाइल्स होते हैं उनको बाहर लगाया जा रहा था। यहाँ पर लोग भी आ रहे हैं, लोकल्स अपनी सेल्फी वगैरह ले रहे हैं, क्योंकि सामने पीलीभीत टाइगर रिजर्व की जो एक चित्र है उसको यहाँ पर उभारा गया है। स्टेशन के ऊपर एक सुंदर लुक देने की कोशिश की गई है बाहर से, और बहुत ही खूबसूरत नज़ारा, साफ सुथरा एकदम साफ आपको दिख रहा होगा। बिल्कुल नया कंस्ट्रक्शन है, अप्रोच रोड बन के तैयार हो गई है। पार्किंग का सारा एरिया जो सामने स्कूटर स्टैंड, साइकिल स्टैंड या कार से अगर गाड़ी से आप अपने आते हैं तो यहाँ पर पार्किंग की पर्याप्त व्यवस्था करी गई है। आरवीएनएल इस कार्य को करवा रही है, कार्यदायी संस्था, और बहुत अच्छे से कार्य हो रहा है। यहाँ पर रैंप अब बन के तैयार हो गया, देखिए उस पर चेकर टाइल्स भी लग गए हैं, स्टेनलेस स्टील की यहाँ पर आप देख सकते हैं साइड में दोनों तरफ रेलिंग्स लग गई हैं। बगल में जो मिट्टी है वहाँ पर घास वगैरह लगाई जाएगी, कुछ पौधे लगाए जाएंगे। एक मोर का चित्र बहुत ही खूबसूरत सा, जहाँ से आप नई बिल्डिंग में एंटर करेंगे। दाहिने हाथ पर पुरानी छोटी लाइन की बिल्डिंग उस ज़माने की हुआ करती थी जो वो मौजूद है। यहाँ से ऊपर आप देख सकते हैं सारा नज़ारा, अंदर टाइल्स लग गए हैं, पेंट हो गया है दीवार पर। यहाँ पर आप देख सकते हैं सूचना लगी हुई है और जो फ्लोर के टाइल्स हैं वो लगा लिए गए हैं। अब हम पहुंच गए हैं स्टेशन के अंदर रैंप से, और यहाँ पर अब शेल्टर जो है वो तैयार है, उस पर जो छत लगनी है उसका कार्य होना है।
वो बस अब कुछ ही दिनों में पूरा कर लिया जाएगा। फ्लोरिंग का जो कार्य है लगभग पूरा हो गया है। लाइट्स लगाई जा रही हैं बहुत तेज़ी के साथ, नई तरीके से एकदम, और बाउंड्री का भी पेंट वगैरह का कार्य चल रहा है। ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो पैनल रूम वगैरह आ रहा है, तो जितने भी यहाँ पर उसके सामान है जो भी यहाँ पर, वो सब पूरा हो गया है कार्य एक तरह से आप कह सकते हैं। फ्लोर एरिया आप पूरा देख रहे हैं, पक्का नज़र आ रहा होगा। शेल्टर का कार्य अभी बाकी है, पैदल पुल पर कुछ कार्य चल रहा है। प्लेटफॉर्म नंबर दो पर सामने आप देख सकते हैं पेंट वगैरह का जो कार्य है तेज़ी से किया जा रहा है। फरवरी के महीने में आप इस महीने मान के चलिए कि सेहरामऊ स्टेशन पूरा कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि जो आगे अंडरपास पर भी, भी हम आपको लेकर के चलेंगे और दिखाएंगे, ट्रैक वहां पर लिंक कर लिया गया है। पिछले वीडियो में ट्रैक लिंकिंग की तैयारी चल रही थी, अंडरपास पर जो स्लैब था वो डाल लिया गया था। इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि जो ट्रैक लिंकिंग का कार्य है वहां पर वो पूरा कर लिया गया है। और ये बहुत अच्छी खबर है क्योंकि मैलानी में भी जो क्रॉसिंग है भीरा वाली पलिया वाली, ट्रैक वहां पर जुड़ गया है जैसा सूत्र बता रहे हैं। तो मैलानी से लेकर के सेहरामऊ तक ट्रैक पूरा पड़ गया है, सिग्नल्स जल रहे हैं और फरवरी में ही उम्मीद है कि ट्रैक पैकिंग मशीन अब कार्य शुरू कर देगी बहुत तेज़ी के साथ। और यहाँ से आगे कुरैया की दिशा में भी दोदिया खुर्द की तरफ ट्रैक बहुत तेज़ी से बिछाया जा रहा है, कार्य बहुत तेज़ी से चल रहा है। ये देखिए यहाँ पर रैंप बनाने का जो कार्य है, तमाम सारा कंस्ट्रक्शन का जो मटेरियल है, रेता बजरी और रैंप पर ये देखिए यहाँ पर किस प्रकार से लेबर लगी हुई है। और अभी छत पड़नी इस तरफ बाकी है, रैंप की तरफ लेबर लगी हुई है। और इसको जो पैदल पुल है देखिए टाइल्स लग गए हैं सामने, खूबसूरत लाल रंग से आपको दिख रहे होंगे, जहाँ से यात्री आराम से जा सकते हैं। और जिधर सीढ़ी है उस पर तो छत लग गई है, लेकिन अभी रैंप पे भी छत डाली जानी बाकी है। सामने जो शेल्टर है दो नंबर प्लेटफॉर्म, उधर भी छत अभी पड़नी बाकी है। तो ये बहुत छोटे-छोटे काम हैं जो बिल्कुल अब इस महीने आप मान के चलिए फरवरी में जो ठेकेदार हैं वो बता रहे थे कि कार्य को इस महीने हर हाल में पूरा कर लिया जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना लंबा रैंप यहाँ पर दिया है इन्होंने, घूम करके उतर रहा है जो। तो रैंप भी लगभग तैयार है, छत बाकी है, बाकी जो पेंट इसका होना है इस पर रंग अभी किया जाएगा वो होना बाकी है। ट्रैक वर्क यहाँ कंप्लीट कर लिया गया यहाँ तक। मैलानी जंक्शन से आगे अब लोको ballast ट्रेन लेकर के जो आएगा, wagon train जो आएगी ballast लेकर के, बहुत जल्द ट्रैक पैकिंग मशीन के पीछे पीछे वो आएगी यहाँ तक। और एक प्रकार से जब लोको जिस दिन पहुँचेगा तो आप समझ लीजिए फिर आगे आने वाले समय में अब रेल संचालन का रास्ता जो है साफ़ हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पोल्स आपको दिख रहे हैं प्लेटफॉर्म पे किनारे, एलईडी लाइट्स अभी इसमें और लगेंगी यहाँ पर।
अभी कुछ लाइट्स तो लगा दी गई हैं जो जलती हैं, सिग्नल सब जल रहे हैं सामने, अंडरपास है, मैलानी जंक्शन की दिशा हो जाएगी सामने। ट्रैक यहाँ पे आपको दिख रहे हैं, ट्रैक पे काफ़ी सारा ballast भर लिया गया है ऑलरेडी, लेकिन अभी ट्रैक पैकिंग मशीन आएगी, वो कार्य को पूरा करेगी जो यहाँ होना है। साथ ही साथ इसके पीछे पीछे फिर ballast लेकर के wagon train आएगी तो और ballast फिल किया जाएगा, फाइनल किया जाएगा ट्रैक को। यहाँ पर कार्य निरंतर तेज़ी से चल रहा है सेहरामऊ में, आप देख सकते हैं पैदल पुल, एक तरफ से शेल्टर जो छत होती ऊपर वो लगा ली गई है, लेकिन अभी सामने के जो शेल्टर्स हैं प्लेटफॉर्म के उस पर छत लगनी बाकी है। उस पर भी जितना बेसिक काम है शेल्टर का देखिए वो हो गया। इधर से आप देखिए अभी नीचे यहाँ पर थोड़ा सा हिस्सा पोर्शन रह गया है रैंप के ठीक बगल में, जिस पे सीढ़ियाँ अभी आगे बना करके फाइनल करी जाएंगी और छत यहाँ पर पड़ेगी। इस साइड भी आप देखिए रेलवे की काफ़ी ज़मीन है यहाँ पर, सूरज बता रहे थे भविष्य में अगर दोहरीकरण होगा या गुड्स की अगर साइडिंग बनानी होगी तो इधर का जो एरिया है दो नंबर प्लेटफॉर्म के बाद का, उसको भी यूज़ किया जा सकता है भविष्य में, यहाँ पर और ट्रैक डाला जा सकता है। ये फ्यूचर की बात है, स्पेस है इधर, तो एक कयास हम लोग लगा रहे हैं कि भविष्य में अगर कभी आगे ज़रूरत पड़ी लाइन बढ़ाने की तो यहाँ पर दो नंबर प्लेटफॉर्म के ठीक बगल में काफ़ी ज़मीन उपलब्ध है रेलवे के पास, इधर ट्रैक बढ़ाया जा सकता है। तो ये सेहरामऊ स्टेशन का पूरा सूरत हाल आप देख सकते हैं कि जो फुट ओवर ब्रिज है उसको कंप्लीट करने का, रैंप को कंप्लीट करने का काम तेज़ी से चल रहा है। सामने आप देख सकते हैं उधर प्लेटफॉर्म नंबर एक, इधर ये है प्लेटफॉर्म नंबर दो, जिस पर जो साइड में बाउंड्री यहाँ पर रेलिंग लगा करके तैयार की जा रही है। देखिए आपको दिख रहा होगा यहाँ पेयजल व्यवस्था भी अभी होनी है, टंकी से इसको जोड़ा जाएगा, उसका भी कार्य चल रहा है। और सिविल वर्क आप कह सकते हैं 90 परसेंट कार्य पूरा हो गया है। जो दोनों तरफ प्लेटफॉर्म्स हैं, मुख्य बिल्डिंग है, बाहर का सर्कुलेटिंग एरिया सब पूरा है। और ये हम पहुंच गए अब देखिए अंडरपास पे, जहां पर ये ट्रैक्टर निकल रहा है। अभी इसका कार्य अंडरपास का काफ़ी बाकी है, फिनिशिंग का वो अभी धीरे धीरे कार्य हो रहा है। यहाँ पर देखिए ऊपर से भी एक रास्ता दे दिया गया है फिलहाल, ट्रैक्टर वगैरह देखिए निकल रहे हैं। ये जो ट्रैक है मैलानी जंक्शन की दिशा से आ रहा है और फिर इधर ये सेहरामऊ स्टेशन की दिशा में, पूरनपुर पीलीभीत जंक्शन की दिशा में ये ट्रैक आगे जाएगा। पिछले वीडियो में ट्रैक आउटर तक यहाँ तक आया था, उसके बाद ये अंडरपास अंडर कंस्ट्रक्शन था, स्लैब पड़ गई थी, ये ट्रैक यहाँ पर नहीं बिछा था। जो अभी आप ballast में ये ट्रैक यहाँ पर देख रहे हैं, ये देखिए ऊपर से हम आपको दिखाते हैं, यहाँ पर मार्किंग की गई थी, आपको याद होगा एक सरिया जैसी निकली थी, मार्किंग जिसको हम कहते हैं ट्रैक की, कि कहाँ से ट्रैक का अलाइनमेंट जाएगा। यहाँ से आप देख सकते हैं ये ट्रैक स्लैब के ऊपर से, अंडरपास के ऊपर से बिछा लिया गया है, स्लीपर्स पे ballast फिल कर लिया गया है और ट्रैक को देखिए जोड़ लिया गया है।
वेल्डिंग वगैरह काम फाइनल जो भी होगा अभी बाकी। यहाँ से ये अंडरपास आ रहा है नीचे से और यहाँ से आप देख सकते हैं ट्रैक आगे जा रहा है सेहरामऊ की दिशा में। जो मुख्य लाइन है वो यही लाइन है। इसके बाद जो लूप लाइन्स हैं ये मेन ट्रैक है। बाएं हाथ पे प्लेटफॉर्म नंबर एक की दिशा में लूप लाइन जाएगी, दाहिने हाथ पे दो नंबर प्लेटफॉर्म की दिशा में लूप लाइन जाएगी, जिसकी ठोकर लाइन इसी ट्रैक के दाहिने हाथ पर बराबर से आ रही है और वहाँ पर स्टॉपर लगा दिया जाएगा। यहाँ पर कैंची आ गई है, पॉइंट आप देख सकते हैं जहाँ से ट्रैक को दो नंबर प्लेटफॉर्म की दिशा से लिया जा सकेगा। ये यहाँ पर आगे स्टॉपर आ जाएगा फिर और ट्रैक अंडरपास के बाद जाके बंद हो जाएगा, ठोकर पॉइंट वहाँ पर बना दिया जाएगा। यहाँ जंक्शन बॉक्सेस आप देख सकते हैं। तो ये जो मुख्य ट्रैक है जिससे मैलानी से फिर ट्रैक पैकिंग मशीन TPM machine हमारी आएगी सेहरामऊ स्टेशन की दिशा में और फिर यहाँ से आगे दूधिया खुर्द की तरफ और पूरनपुर की तरफ बढ़ेगी जैसे जैसे ट्रैक वर्क कंप्लीट होता जाएगा। ये अंडरपास है जिसके पास तक अभी आपको ट्रैक दिख रहा होगा। हो सकता है ट्रैक थोड़ा आगे जाकर स्टॉप लगाएं स्टॉपर, या यहीं पर ठीक जहाँ पर अंडरपास आ रहा है यहाँ पर बंद हो जाएगा। ये अंडरपास का काम आप देख सकते हैं बहुत तेज़ी से चल रहा है। काफ़ी सारा सरिया इसमें दिख रहा होगा आपको लगा हुआ। ठेकेदार यहाँ पर बराबर सुपरवाइज़र उनके नज़र रखे हुए हैं काम पे। कंक्रीट का नीचे आपको दिख रहा होगा एकदम रोड तैयार हो रही है जो भविष्य में यूज़ होगी फिर। तो अंडरपास का कार्य जो है चल रहा है अभी फ़िलहाल, अंडर कंस्ट्रक्शन है सारा। और उसके ऊपर स्लैब डाल के जो पहली कोशिश, पहली प्राथमिकता थी ट्रैक जोड़ने की, वो कर ली गई। यहाँ से आप नीचे देख सकते हैं रिटेनिंग वॉल दोनों तरफ किस तरह से बनाई जा रही है और किस तरह से रास्ता तैयार किया जा रहा है, जिससे भविष्य में आवागमन लोग कर सकें सुचारू रूप से बिना किसी दिक्कत के। और ऊपर से उसके ठीक ये ट्रैक गुजर रहा है मैलानी से पूरनपुर तक, शाहगढ़ तक अभी फ़िलहाल इसको किया जाएगा सीआरएस इंस्पेक्शन, क्योंकि आगे एनओसी जो तीसरी एनओसी मिलनी है उसका पेच अभी लटका हुआ है और उसके बाद नए टेंडर पड़ेंगे, तब फिर आगे पीलीभीत वाला जो लिंक है काम माला के जंगल से, एक साल पूरा आप मान के चलिए, ये साल तो गया, अब 2022 तक लिंक हो पाएगा कुछ पीलीभीत, उससे पूर्व मुझे तो नहीं लगता है। फिलहाल शाहगढ़ तक गर्मियों तक कोशिश है कार्य को पूरा करा करके सीआरएस इंस्पेक्शन कराने की कोशिश की जाएगी, ताकि गर्मियों तक कम से कम रेलगाड़ी का जो संचालन है मैलानी जंक्शन से आगे शाहगढ़ तक हो सके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रैक लिंक कर लिया गया है, दोनों ही दिशाओं से हम आपको कार्य को दिखा रहे हैं। साथ ही साथ जो अंडरपास का कार्य चल रहा है बहुत तेज़ी के साथ उसको पूरा किया जा रहा है। काफ़ी लंबा अंडरपास है, अंडर कंस्ट्रक्शन अभी है, निर्माणाधीन, इसमें अभी समय लगेगा दो से तीन महीना बिल्कुल आप मान के चलिए अंडरपास को कंप्लीट होने में लग जाएगा। पानी अभी भी देखिए भरा हुआ है क्योंकि वाटर लेवल यहाँ बहुत हाई है, बहुत जल्दी पानी मिल जाता है, बहुत थोड़ी सी खुदाई के बाद पानी निकल आता है, तो ये एक समस्या है। लेकिन अंडरपास फिलहाल काम जो है उसका चल रहा है, ट्रैक लिंक हो गया है। मुख्य चीज़ ये है कि रेलगाड़ी यहाँ पर आगे ballast लेके जब ट्रेन आएगी या ट्रैक पैकिंग मशीन, तो मैलानी जंक्शन से अब सेहरामऊ की तरफ वो आ जाएगी। तो ये थी बड़ी खबर, उम्मीद है अपडेट आपको पसंद आया होगा। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।